नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। भारतीय सैन्य अकादमी में पासिंग आउट परेड के साथ ही आज भारतीय थल सेना को 319 युवा जाबाजों की टोली मिल गई। इसके साथ ही मित्र देशों के अड़सठ कैडेट भी पास आउट हो चुके हैं। ये आपको बता दें, तीन सौ सतासी जेंटलमैन कैडेट बतौर लेफ्टिनेंट देश विदेश की सेना का अभिन्न अंग बन गए हैं। ऐसे में अड़सठ युवा सैन्य अधिकारी आठ मित्र देशों अफगानिस्तान, भूटान, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, म्यांमार, तंजानिया और तुर्कमेनिस्तान की सेना का अभिन्न अंग बने हैं। इसके बाद देहरादून स्थित प्रतिष्ठित भारतीय सैन्य अकादमी के नाम से देश विदेश की सेना को तिरसठ हजार छह सौ अड़सठ युवा सैन्य अधिकारी देने का गौरव जुड़ गया है। इनमें मित्र देशों को मिले छब्बीस सौ चौबीस सैन्य अधिकारी भी शामिल हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बतौर निरीक्षण अधिकारी परेड की समीक्षा करने के लिए पहुंचे और पास आउट हो रहे सभी जेंटलमैन से उन्होंने सलामी ली। उनके साथ में commandant lieutenant general Harendra Singh और स्क्वाड ऑफ ऑनर विजेता अनमोल गुरुंग भी मौजूद रहे। इसके बाद भावी सैन्य अफसरों की भव्य मार्च पास्ट हुई। समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कैडेट्स को अवार्ड से सम्मानित भी किया।
We gather here today when the nation is yet to come out of the shock of the untimely demise of General Bipin Rawat, the Chief of Defense Staff. As you know, 12 others, including General Rawat's wife, Srimati Madhulika Rawat ji, were also killed in the chopper crash. General Rawat was an extraordinary military leader, and his death creates a void that cannot be filled. Uttarakhand was his home, and he was trained at the Indian Military Academy.
हालांकि कोविड नाइन्टीन संक्रमण को देखते हुए इस बार की परेड के दौरान हर स्तर पर बेहद सतर्कता बरती गई। IMA के ऐतिहासिक चेकवुड भवन के सामने ड्रिल स्क्वायर पर परेड सुबह साढ़े सात बजे शुरू की गई और इस दौरान commandant lieutenant general Harendra Singh और डिप्टी कमांडेंट आलोक जोशी ने परेड की सलामी ली। इसके बाद general commanding officer lieutenant general Raj Shukla ने परेड को सलामी दी। आपको बता दें, राज्यपाल गुरमीत सिंह और सीएम पुष्कर सिंह धामी भी इस परेड में शामिल हुए थे। पीओपी को सादगी से आयोजित किया गया था। दरअसल इस बार परेड के दौरान ड्रिल स्क्वायर पर march past, award distribution, peeping और ओथ सेरेमनी की रस्म तो निभाई गई, लेकिन जश्न नहीं मनाया गया। साल उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध में भारतीय सशस्त्र सेनाओं की जीत के पचास साल पूरे होने के अवसर पर आयोजित इस परेड को यादगार बनाने की तैयारी कई दिनों पहले से ही की जा रही थी, लेकिन इस बीच दो दिन पहले तमिलनाडु के कुन्नूर में हुए हेलीकॉप्टर हादसे में chief of defence staff general Bipin Rawat और उनकी पत्नी मधुलिका रावत समेत सेना के और वायुसेना के तेरह अधिकारियों और जवानों का निधन हो जाने की वजह से यहाँ पर इतना जश्न नहीं मनाया गया। सीडीएस जनरल रावत को भी राष्ट्रपति के साथ परेड में शिरकत करने के लिए IMA पहुंचना था, पर नियति को कुछ और ही मंजूर था। चलिए अब आपको ये बता देते हैं कि कितने अवसर मिले हैं देश को। भारतीय सैन्य अकादमी से पास आउट होने वाले जेंटलमैन कैडेट्स में तिरालीस Uttarakhand के हैं। ये शनिवार को यानी कि आज पास आउट हुए 319 भारतीय कैडेट्स की संख्या का 14 फीसदी है। इस बार भी पड़ोसी राज्य uttar pradesh के कैडेट्स की संख्या सबसे ज्यादा 45 रही। राज्यभर कैडेट्स की संख्या uttar pradesh से 45 कैडेट्स मिले, Uttarakhand से 43, हरियाणा से 34, बिहार से 26, राजस्थान से 23, पंजाब से 22, मध्य प्रदेश से 20, महाराष्ट्र से 20, हिमाचल प्रदेश से 13 कैडेट्स मिले, जबकि जम्मू कश्मीर से 11, दिल्ली से भी 11, तमिलनाडु से 7, कर्नाटक से 6, केरल से 5, आंध्र प्रदेश से 5, चंडीगढ़ से भी 5, झारखंड से 4, पश्चिम बंगाल से 3, तेलंगाना से 3, मणिपुर से 2, गुजरात से 2, गोवा से भी 2, उड़ीसा, असम और मिजोरम से भी दो दो कैडेट्स मिले। इसके साथ छत्तीसगढ़, मिजोरम की बात करें तो उससे भी दो दो कैडेट्स मिले हैं। और किन्हें अवार्ड्स मिला ये भी आपको बता देते हैं। Sword of honour ACA Anmol Gurung और ऑर्डर ऑफ मेरिट में स्वर्ण पदक एसीए अनमोल गुरंग को मिला। रजत पदक बीओ तुषार सप्रा को मिला। कांस्य पदक बीएसए आयुष रंजन को मिला। Chief of army staff banner Karen Coy, Bangladeshi trophy BO Sangay Fenden Dorji. CDS के निधन पर घोषित राजकीय शोक के चलते अकादमी को बीते दिन कमांडेंट परेड को स्थगित करना पड़ा था। साथ ही मुख्य पासिंग आउट परेड की पूर्व संध्या पर आयोजित होने वाले दो तीन अन्य कार्यक्रम भी रद्द करने पड़े थे। पीओपी को भी सादगी से आयोजित करने का निर्णय इसके लिए लिया गया था। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.